Hello everyone, I am Sarthak, PCCP maths faculty in Resonance. आज हम IJSO का जो टॉपिक है linear equation उसको शुरू करने जा रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि linear equation का मतलब क्या होने वाला है, है ना, कि linear equation का मतलब क्या होता है। तो linear equation जो है, लीनियर वर्ड हमने पॉलिनॉमियल्स में भी पढ़ा था, है ना। लीनियर वर्ड जो था हमारा उसको हमने पॉलिनॉमियल में भी पढ़ा था। तो लीनियर का मतलब था एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसकी डिग्री कितनी हो, जिसकी डिग्री कितनी हो 1। तो एक्सप्रेशन विद डिग्री 1, ठीक है। और इक्वेशन का मतलब होता है एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें इक्वालिटी का सिंबल आ जाए, है ना। एक ऐसा एक्सप्रेशन जो इक्वल का सिंबल कंटेन करता हो, है ना, contains the symbol of equality, तो उसको हम क्या कहते हैं, इक्वेशन। सही है। तो लीनियर मतलब एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसकी डिग्री 1 हो और इक्वेशन का मतलब जिसमें इक्वालिटी का सिंबल हो, तो इक्वेशन हो गया। सही है। तो अभी हम फिलहाल तो ये समझने वाले हैं कि linear equation in one variable क्या होता है। सही है। वन वेरिएबल से हमारा मतलब है उस इक्वेशन में सिर्फ एक ही वेरिएबल को हम यूज करेंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखूं आपके सामने, जैसे यहाँ पर लिखा भी हुआ है 3x + 5 = 0, सही है। तो आप अगर ध्यान दो तो इसमें जो वेरिएबल है x, उसकी डिग्री कितनी है, 1 है, सही है। तो लीनियर हो गया। और एक इक्वालिटी का सिंबल है, that means ये इक्वेशन हो गया। तो ये हो गया linear equation और एक ही वेरिएबल हो तो इन वन वेरिएबल। और यहाँ पर एक और एग्जाम्पल है अपने पास 7x - 2 = 0, सही है। तो ये भी क्या हो गया हमारा linear equation in one variable, सही है। तो linear equation in one variable का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो कुछ इस तरीके का ही होता है, ax + b = 0। चाहे इक्वेशन कैसी भी हो, है ना। जैसे मान लो आप ऐसा कुछ लिख देते 2x + 5 = 3x, तो भी एट the and मैं चाहूँ तो इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ। किस तरीके से, इसको इधर भेज देते हैं तो ये इधर आके -3x हो जाएगा, तो ये कितना बन गया, minus of x plus 5 equal to 0। तो क्या ये वैसा ही दिखने लग गया वापस से, है ना। तो किसी भी तरह का linear equation वन वेरिएबल का होगा तो आप उसको एट the end ऐसा लिख पाओगे। तो इसलिए इसका स्टैंडर्ड फॉर्म हम ये रखेंगे a x plus b, जहां पर a और b जो हैं वो रियल नंबर्स होंगे और a zero नहीं होना चाहिए, क्योंकि a ही जीरो हो गया तो x वाला टर्म ही नहीं रहेगा, x वाला टर्म ही नहीं रहेगा तो linear equation किस बात की, क्योंकि फिर वेरिएबल बचा ही नहीं। सही बात है क्या, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो ये समझ में आया linear equation in one variable क्या होता है। आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास जो इस पर बेस्ड क्वेश्चन है वो इस तरीके से है कि अगर P की वैल्यू हमें दी गई है और Q की वैल्यू भी हमें दी है और साथ में कह रहा है कि P is to Q 6:5 है, तो फाइंड करो X क्या होगा। तो P और Q का रेशो हमको दिया गया है, P और Q का रेशो हमको दिया गया है, P upon Q is 6/5, ठीक है। तो P की वैल्यू यहाँ पुट कर लेते हैं, 3x plus 1 upon Q that is 1/3 into 9x plus 13 equal to 6/5। अब हम चाहें तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो ये 5 इंटू 3x plus 1 हो जाएगा और ये 1/3 into 9x plus 13 into 6 हो जाएगा, सही है। इसको हम कैंसिल आउट कर देंगे इससे 2 टाइम्स, तो ये हो गया 15x plus 5 equal to 9 into 2 18x plus 26, है ना। तो ये अगर इसको 26 को इधर भेजेंगे, 26 माइनस 5 यानी कि माइनस 26 इधर आएगा ना, और 15 को उधर भेज देते हैं, तो ये हो गया माइनस का 21 और ये हो गया प्लस 3x, तो x will be minus 21/3 that is minus 7। तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते थे, कोई दिक्कत है, समझ में आ गई बात, ठीक है। तो x कितना आ गया, माइनस 7। आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और है अपने पास जो कि इस तरीके से है कुछ, कि ये एक्सप्रेशन जो है हमको दिया गया है कि ये एक दूसरे के इक्वल है, हमको फाइंड करना है कि ये क्या होगा, x cube plus x square plus x plus 1 की वैल्यू क्या होगी। तो चलो इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, x plus 2 into 4x plus 3। अब ये हो जाएगा a plus b into a minus b, that is a square minus b square, और ये x into 4x, 4x square plus 2 into 4 8x, 3 into x, 8x plus 3x is 11x, 3 into 2 6, सही है। ये हो गया 4x square minus 49, ये हुआ 4x square plus 11x plus 6, ये तो कट गया इससे, माइनस 49 और इधर आके माइनस 6, तो ये कितना हो गया 11x, that is minus 55 upon 11, यानी x की वैल्यू तो कितनी रही माइनस 5। X आ गया है माइनस 5, पर अपने को x नहीं फाइंड करना था इस बार, अपने को इस बार ये एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी थी, तो ठीक है इसमें पुट कर देते हैं, है ना। तो इसमें जब x की वैल्यू को आप पुट करोगे माइनस 5, तो ये हो जाएगा minus 5 cube plus minus 5 square plus minus 5 plus 1। Minus 5 cube is minus 125 and minus 5 square is plus 25, this is minus 5 plus 1। तो ये minus 125 plus 25 is minus 100, minus 100 minus 5 is minus 105 plus 1 is minus 104। तो ये अपना आंसर हो जाएगा। सही है, समझ में आ गई बात, क्लियर है। चलो एक चीज और इसमें हम समझ सकते हैं, ये तो सिर्फ लीनियर एक्सप्रेशंस को सॉल्व करने का एक तरीका था, ठीक है। अब देखो एक चीज और इसमें हम समझ सकते हैं ये कि हम अगर पूछें कि what does it mean by the solution of linear equation in one variable, one variable में सॉल्यूशन का क्या मतलब होगा? तो सॉल्यूशन का मतलब ये होगा कि जैसे अब हम कोई क्वेश्चन लें, मैंने कोई क्वेश्चन ले लिया, let's say 2x plus 5 equal to 3, और मैं आपसे पूछ रहा हूँ फाइंड the solution. Solution से हमारा मतलब है वेरिएबल की ऐसी वैल्यू जिसको यहाँ पुट करने पर ये इसके इक्वल आ जाए, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे के इक्वल आ जाए। सही बात है क्या? ये दोनों एक दूसरे के इक्वल आ जाए। तो अगर हम चाहते हैं कि सॉल्यूशन निकालना है तो अपने को क्या करना है, बस वेरिएबल को सेपरेट करना है। 5 उधर जाएगा तो 3 माइनस 5, 2x is कितना हो गया ये माइनस 2, तो x कितना हो गया माइनस 2 अपॉन 2, that is minus 1। तो माइनस 1 को हम solution of the given equation कह सकते हैं। रीजन बीइंग क्योंकि ये वैल्यू इसको सेटिस्फाई करेगी, ये वैल्यू इस एक्सप्रेशन को सेटिस्फाई करेगी, है ना। आप चाहो तो इसमें पुट करके देख लो, है ना। हम पुट करते हैं x equal to कितना, -1 है, तो x equal to -1 इसमें पुट कर देते हैं। That means 2 into -1 plus 5, तो ये कितना हो गया -2 प्लस 5 that is 3। और क्या हमारा RHS भी 3 था, तो ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो सॉल्यूशन का मतलब बेसिकली यही होता है कि एक ऐसी वैल्यू जो इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दे, सही है। और ये निकालने का तरीका है, अगर linear equation वन वेरिएबल में है तो इस तरीके से हम वेरिएबल को सेपरेट करके उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करते हैं अब linear equation in two variables की। ठीक है, अगर अपने पास एक linear equation है लेकिन अब दो वेरिएबल में है ना, ये बात ध्यान रखेंगे, दो वेरिएबल में है तो हम उसको कैसे समझेंगे सीखेंगे, है ना। तो वो समझते हैं कि एक इक्वेशन दो वेरिएबल में लेकिन लीनियर, जैसे अभी थोड़ी देर पहले बात की थी इक्वेशन वन वेरिएबल लीनियर। तो अब देखो इसका एग्जांपल इस तरीके से कुछ ले सकते हैं क्या, जैसे मैंने ले लिया 2x plus 5y equal to 7, सही है। अगर हम इसको ध्यान से देखें तो यहाँ पर मेरे पास दो वेरिएबल है और दोनों की ही पावर 1 है और इक्वल टू का सिंबल भी है, तो दोनों की पावर 1 होना मतलब लीनियर होना, है ना। तो ये लीनियर है, इक्वल टू का सिंबल है तो ये इक्वेशन भी है, और क्योंकि अपने पास अब दो वेरिएबल है तो इसलिए इन टू वेरिएबल्स है, सही है क्या। तो ये जो चीज है ये क्या है, एक linear equation in two variable है हमारे लिए, ठीक है। तो linear equation in two variable का मतलब आप लोग समझ गए होंगे। अब बात करते हैं हम कि इसका स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है। तो किसी भी linear equation को आप हर बार इस तरीके से एक्सप्रेस कर पाएंगे ax plus by plus c equal to 0 के फॉर्म में, ठीक है। मैं चाहूँ तो इसको भी दिखा सकता हूँ, 2x plus 5y ये इधर आएगा तो इस तरीके से कुछ दिखेगा आपको, हाँ है ना, कोई दिक्कत है। और जहां पर ये a b c है वो हमारे रियल नंबर है ना, सीधी सी बात है, a b c क्या है, हमारे रियल नंबर है। This symbol is belongs to, है ना, इस सिंबल का मतलब क्या होता है, बिलोंग्स टू, मतलब रियल नंबर में होंगे, सही है। अब क्या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं क्या, a is the coefficient of x, b is the coefficient of y and c is the constant term, सही है। कोफिशिएंट का मतलब हो गया कि एक वेरिएबल x की बात करें अगर, तो x के साथ जो भी चीज मल्टीप्लाई में है वो उसका कोफिशिएंट है, y के साथ जो भी चीज मल्टीप्लाई में है वो उसका कोफिशिएंट है y का। और एक ऐसा टर्म जो बिना x और y के है ना, free from x and y, वो अपना कांस्टेंट टर्म कहलाएगा। सीधी सी बात है, क्लियर है, सही है। और हाँ, इसमें एक और चीज ध्यान रखेंगे, a और b दोनों साथ में जीरो नहीं होने चाहिए, क्योंकि दोनों ही जीरो हो गए तो कोई वेरिएबल नहीं बचने वाला, ठीक है, कोई भी वेरिएबल नहीं बचने वाला, सही है। आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे कि हम सॉल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। Linear equation in two variable का हम सॉल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं। जैसे अपने पास एक linear equation है, इसके सॉल्यूशन निकालने हैं अपने को, तो हम कैसे कर सकते हैं ये समझते हैं। सॉल्यूशन का मतलब हमने क्या समझा, सॉल्यूशन का मतलब वेरिएबल्स की ऐसी वैल्यू जो इसमें पुट करें तो लेफ्ट साइड और राइट साइड इक्वल आ जाए, या कह दो इसको सेटिस्फाई कर दे, है ना, तो उसको सॉल्यूशन हम कह सकते हैं। तो कैसे निकालना है, निकालने का जो एक तरीका है हम सीखने वाले हैं, वो हमें क्या करना है, आपकी इच्छा के हिसाब से आप किसी भी एक वेरिएबल को सेपरेट करो, ठीक है, जो आपको सही लगे। लेट से मैंने यहाँ पर x को सेपरेट करना शुरू किया, बाकी सब उधर भेज देता हूँ, ठीक है, ये दोनों इधर आ गए, मल्टीप्लाई में है तो इधर डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब इसको मैं एक इक्वेशन का नाम दे देता हूँ, फर्स्ट इक्वेशन। अब इसमें आपने जो वेरिएबल इधर भेजा है उसकी जगह आपको जो मन करता है, जो सही लगता है वो डाल दो, है ना। मैंने पुट किया y की जगह 0, मेरी मर्जी है, है ना, कुछ भी पुट कर सकते हो आप। तो ये कितना आ रहा है, 6 इंटू 0 0 ही हो गया, तो -6/5। तो x, जब y को मैंने 0 लिया है तो x कितना आया, -6/5। ये इसका एक सॉल्यूशन बनेगा। हम चाहें तो चेक भी कर सकते हैं, है ना, हम चाहें तो चेक भी कर सकते हैं। चलो वेरीफाई करते हैं, है ना। तो अपने पास इक्वेशन थी 5x - 6y + 6 = 0, सही है। इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग ये वैल्यू पुट करके देखने वाले हैं कि क्या ये सही है। तो बिल्कुल चेक करते हैं जरा। 5 इंटू एक्स, एक्स कितना आया -6/5, और y हमने कितना रखा हुआ था 0, ठीक है। ये पूरा लेफ्ट साइड राइट के इक्वल आना चाहिए अगर सॉल्यूशन है तो। तो ये 5 से 5 कट गया, that is -6, ये 0, ये +6, तो -6 minus +6 minus 6 is 0, और राइट में भी 0 था, तो ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है, ये इसका एक सॉल्यूशन है। पर बात हुई थी कि आप y की जगह, यानी इधर जो वेरिएबल आपने भेजा उसकी जगह जो मर्जी रख सकते थे, तो मैंने 0 रखा, हम कुछ और भी तो रख सकते थे ना, तो चलो कुछ और रख देते हैं, ठीक है। तो y की जगह हम 1 रख देते हैं, हमारी मर्जी है, है ना, कुछ भी रख सकते हैं हम। अगर मैं 1 रख दूंगा तो क्या बनेगा देखना जरा, x equal to 6 into 1 minus 6 upon 5, तो ये हो गया 6 minus 6 upon 5 that is 0 upon 5, यानी x 0 आ गया। तो ये एक सॉल्यूशन है, x 0 और y उस टाइम पे हमने 1 रखा था। तो आप चाहो तो चेक करके भी देख सकते हो, है ना। चेक करना है, चलो कर लेते हैं। देखो इसमें x को 0 पुट करते हैं ना, ये फर्स्ट चेक था हमारा फर्स्ट सॉल्यूशन के लिए, ये सेकंड सॉल्यूशन के लिए कर रहे हैं हम लोग। 5 इंटू x, x कितना आया 0, y कितना आया 1, तो ये हो गया 0 माइनस 6 प्लस 6, फिर से 0 आ गया, तो सेटिस्फाई कर रहा है, है ना। इसी तरीके से मैं चाहता तो y को 2 रख के भी तो सॉल्यूशन निकाल सकता था, या कुछ और जो भी मेरा मन करे, है ना, कुछ और रख देता हूँ, ठीक है। कितना रख दें बताओ, y को 6 रख देते हैं, चलो, है ना, जो मन करे हमारा, कुछ भी इच्छा के हिसाब से हम रख सकते थे। तो मैंने क्या करा, y की जगह 6 रख दिया, तो 6 into 6 minus 6 upon 5, that is 36 minus 6, 30 upon 5, कितना हो गया, 6 हो गया। तो ये एक सॉल्यूशन मिला मुझे, x 6 y भी 6, ठीक है, x 6 y भी 6, सही है क्या? ये भी एक सॉल्यूशन है, आप चाहो तो चेक कर सकते हो, है ना, बिल्कुल सेटिस्फाई करेगा। तो क्या आपने नोटिस किया कुछ कि ऐसे तो भाई y की जगह मैं कुछ भी रख दूंगा, हर बार एक सॉल्यूशन मिलेगा, सही बात नहीं है क्या? मैंने जब 0 रखा तो एक सॉल्यूशन मिला, 1 रखा तो एक मिला, 6 रखा तो एक मिला, मतलब मैं y की जगह कुछ भी रखता जाऊँ मुझे सॉल्यूशन मिलता जाएगा, सही है क्या? तो मैं यहाँ से कुछ चीजें जो कि ध्यान रख सकता हूँ वो ये है कि अगर मेरे पास कभी भी कोई linear equation है टू वेरिएबल में, है ना, any linear equation in two variables has infinite solution। सही बात नहीं है क्या? मैं जितने मर्जी चाहूँ उतने सॉल्यूशन निकाल सकता हूँ। ये तो फिर भी मुझसे 3 ही सॉल्यूशन मांग रहा था क्वेश्चन में, है ना। तो हम ध्यान रखेंगे कि किसी भी linear equation के हम इनफाइनाइट सॉल्यूशंस फाइंड कर सकते हैं। सही बात है क्या? क्लियर है ये बात समझ में आ गई होगी किस तरीके से, जैसे 3 निकाले ऐसे y को कुछ और रखता तो कुछ और आता, है ना, जब तक चाहे निकाल सकते थे। तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन जो है इस तरीके से है कि अगर एक पॉइंट है -3, 4 जो कि इस इक्वेशन पे लाई करता है, है ना, लाई करने का मतलब इसका एक तरीके से सॉल्यूशन कहलाएगा, है ना। तो आपको क्या करना है, ए की वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखो कैसे कर सकते हैं हम लोग।
अपने को इक्वेशन दी हुई है ay equal to 5x plus 11, और क्योंकि ये इस पे लाई कर रहा है -3, 4, तो हम क्या करेंगे, x की वैल्यू और y की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे। Y हमेशा पहले हम x लिखते हैं, बाद में y लिखते हैं, तो x की वैल्यू -3, y की वैल्यू 4, 5 इंटू -3 प्लस 11, तो ये तो हो गया 4a, ये हो गया -15 प्लस 11, तो ये आ गया 4a equal to -4, that means a will be -4 upon 4, that is -1। तो इस तरीके से हम सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है अगर ये जानते हैं तो हम इसको यूज करके चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़े तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे जो है हमें क्या करना है, ग्राफ बनाना है। ठीक है, linear equation का हम ग्राफ कैसे बना सकते हैं, तो ग्राफ बनाने के लिए हमें क्या करना है, कुछ चीज़ें जो कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमने पढ़ी हुई है, है ना, उसका यूज़ करेंगे। तो हम सबसे पहले तो क्या करेंगे, ग्राफ से हमारा मतलब होता है कि वो पॉइंट्स जो इसको सेटिस्फाई करें, सही है, या इनके सॉल्यूशन कह लो, ठीक है, उन सभी सॉल्यूशंस का सेट आप निकालोगे और उन सॉल्यूशंस को आप कार्टेशियन प्लेन में प्लॉट करोगे और उनको फ्रीली ज्वाइन कर दोगे, सही है, उन सॉल्यूशंस को फ्रीली ज्वाइन कर दोगे। वो ज्वाइन करने से जो भी चीज बनेगी वो इसका ग्राफ कहलाएगा, सही है। तो चलो एक काम करते हैं, सॉल्यूशन निकाल लेते हैं। सॉल्यूशन निकालना हमने अभी भी सीखा था, तो सॉल्यूशन निकालने के लिए हम 3x plus 2y equal to 6 है, तो मैंने क्या किया, वही सेम काम, एक वेरिएबल अलग कर लिया, या एक काम करो इजीली सॉल्यूशन निकाल लेते हैं ना सीधा सीधा, चलो कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉपर मेथड से चल लेते हैं। ठीक है, एक वेरिएबल सेपरेट कर लेते हैं, 6 माइनस 2y कर लिया, 6 माइनस 2y upon 3 कर लिया, है ना। अब मैं y को कुछ भी रख सकता हूँ, है ना, जैसे मैंने क्या किया, y को रख दिया 0 इसके अंदर, तो ये क्या बन जाएगा, समझना ध्यान से, ये बन जाएगा x equal to 6 minus 2 into 0 upon 3, यानी 6 अपॉन 3 that is 2। तो ये एक सॉल्यूशन आया और मैं सॉल्यूशंस को एक बॉक्स में रख लेता हूँ ताकि ग्राफ पे प्लॉट करने के लिए मुझे बीच बीच में ढूंढना ना पड़े, मैं यहीं से उठा के डाल दूंगा। ठीक है, तो x कितना आया 2, y कितना था 0।
ठीक है, एक और निकाल लेंगे बाद में। अब अगला निकाल लेते हैं फटाफट से, मैं यहीं से डायरेक्ट देख लेता हूँ। y को जब मैं 2 रखा तो ये आ गया, y को कुछ और डाल देते हैं ना, y को हम लोग 3 डाल देते हैं। Y को 3 डालेंगे तो 2 × 3 6, 6 - 6 0, 0 upon 3 3, सही है क्या, सॉरी 0 upon 3 0, ठीक है। तो x उस टाइम पर 0 आ जाएगा, पर y कितना डाला है अपन ने 3। और कुछ निकाल लें, और कुछ निकाल लेते हैं हम लोग, ऐसा कर लेते हैं 4 डाल लेते हैं, 2 4 जा 8 ना, उससे बात नहीं बनेगी ना। सॉल्यूशन हम चाह रहे हैं कि फ्रैक्शन में ना आए, है ना, फ्रैक्शन में ना आए, क्योंकि ग्राफ पे प्लॉट करने में थोड़ा सा झंझट होगा। तो हम सॉल्यूशन ऐसे निकाल रहे हैं जो इंटीजर्स हों, ठीक है, ताकि ग्राफ पर इजीली प्लॉट किया जा सके। तो हम क्या करने वाले हैं, y को कुछ और डाल देते हैं। Y को अगर मैं 6 डाल दूं, y को 6 डाल दूं तो काम हो जाएगा। Y को 6 डाल दो तो कितना हो जाएगा ये, 2 6 जा 12, 12 minus 6, minus 12 plus 6 is minus 6 upon 3 is minus 2। सही है, कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ गई होगी बात, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग क्या कर सकते हैं ये समझना ध्यान से। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इन सॉल्यूशंस को ग्राफ पर प्लॉट करते हैं और इनको बाद में हम ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम लोग क्या कर लेते हैं, ठीक है, तो देखो ये हो गया अपना एक्स एक्सिस, ये हो गया अपना वाई एक्सिस, ये हो गया ओरिजिन, है ना। अब हम चीज़ों को बना लेते हैं। x मुझे चाहिए होगा मैक्सिमम 2 तक, है ना, 1 2 3 इतने ले लेता हूँ। इधर -2 तक चाहिए होगा मुझे, -1 -2 -3 इस तरीके से। और y मुझे मैक्सिमम 6 तक चाहिए होगा, तो 1 2 3 4 5 एंड 6, सही है। अब हम क्या करते हैं, पॉइंट्स जो सॉल्यूशंस हमने निकाले हैं इनको प्लॉट करते हैं, ठीक है, इनको हम लोग प्लॉट करेंगे। तो एक है x2 y0, x2 y0, ठीक है, x2 y0। अगला क्या है, x0 y3, x0 y3, और एक और है x minus 2 y 6, x minus 2 y 6 यहाँ कहीं आएगा, ठीक है। इनको अब हम ज्वाइन करने की कोशिश करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन बननी चाहिए। चलो देखते हैं जरा क्या होगा, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से कुछ एक स्ट्रेट लाइन बननी चाहिए, है ना। देखो ये एक्चुअली यहाँ से ही पास करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमने स्पेसिंग जो है इक्वली मार्क नहीं कर पाए हैं, आपको इक्वली मार्क करना होता है, है ना। तो ये यहीं से पास करेगा। तो क्या आपने नोटिस किया ये एक स्ट्रेट लाइन बना? तो हम लोग इस बात को ध्यान रखेंगे कि ग्राफ जो बनता है किसका, linear equation का, is always a straight line, ठीक है। क्या बनेगा, एक हमेशा से स्ट्रेट लाइन ही बनेगा, पहली बात, ठीक है। और कुछ चीजें हम नोटिस कर सकते हैं, जैसे कि इसमें हमसे पूछा भी गया था कि बताओ इस ग्राफ ने एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को कहाँ पे काटा, तो आपने देखा होगा इसने एक्स एक्सिस को इस पॉइंट पे कट किया है और वाई एक्सिस को इस पॉइंट पे कट किया है, सही है। तो है ना, इन पॉइंट्स को हम एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट का भी नाम दे सकते हैं ना। देखो इस पॉइंट को हम एक्स इंटरसेप्ट और इस पॉइंट को वाई इंटरसेप्ट के नाम से भी हम इनको जानते हैं, है ना, सही है। ये कुछ बातें हैं जो टर्म्स हैं जो आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा हम लोग क्या नोटिस कर सकते हैं कि इसने जब एक्स एक्सिस को काटा है तो उस केस में y zero है, क्योंकि एक्स एक्सिस पर हर पॉइंट में y तो जीरो ही होता है ना, y x axis पर y की वैल्यू हमेशा जीरो होगी, ठीक है। तो अगर मुझे बिना ग्राफ बनाए भी ये चीज़ बतानी होती तो मैं बहुत इजीली बता सकता था कि एक्स एक्सिस को जब जब भी कहीं काटेगी उस टाइम पर y की वैल्यू तो जीरो ही होनी चाहिए, सही बात नहीं है। और y axis को ये जब भी कहीं काटेगी लाइन तो ये y axis पे मिल रही होगी उस टाइम पर, y axis पर हमेशा x की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए देखो 0, 3 पे इसने इसको कट किया है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो ये चीज़ें हम बहुत इजीली बता सकते हैं और ये तरीके से हम ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। इसमें कुछ स्पेशल केसेस हैं जिनको हम समझ लेते हैं और वो क्या है ध्यान देना, ठीक है। जैसे जब भी कभी हमारे पास इक्वेशन इस तरीके की होती है ax plus by plus c equal to 0, ठीक है, तो उसमें कुछ समझने वाली बातें ये हैं कि अगर अपने पास ax plus by plus c equal to 0 एक linear equation है जहां पर abc real number है, अब अगर अपना a जो है वो 0 नहीं है, लेकिन अगर b 0 है, ठीक है, और कुछ बातें जो हैं इसमें, जैसे कि c के बारे में तो ऐसा कुछ दिया नहीं है, ठीक है, तो देखो समझना जरा क्या होगा। तो उस टाइम पर अपना x जो है, आप देखना आपकी इक्वेशन कैसी दिखेगी, एक बार ये देख लो पहले तो। इक्वेशन हमेशा ऐसी दिखेगी, ax plus, ये तो 0 हो जाएगा है ना, ax plus c equal to 0, सही है क्या? मतलब आपकी जब इक्वेशन में b 0 होने का मतलब है आपकी इक्वेशन ऐसी कुछ दिखेगी, सही है। इसमें y का टर्म्स है ना, term of y is missing, है ना, सही है क्या? Y का टर्म आपका मिसिंग होगा क्योंकि y का कोफिशिएंट 0 था एक्चुअली, ठीक है, सही बात है क्या? तो अगर ऐसा कुछ होगा तो आप सॉल्यूशन निकालने जाओगे तो x की वैल्यू माइनस c upon a आएगा, या यूं कह सकते हैं x किसी कांस्टेंट के इक्वल आएगा, the reason being c और a कोई दो रियल नंबर ही तो थे, सही है, x कोई कांस्टेंट के इक्वल आ जाएगा, क्लियर। तो अब इसका जो ग्राफ होता है ना, इस चीज का जो ग्राफ होता है वो कुछ ऐसा बनता है, वो समझ लेते हैं हम। जब आप इसका ग्राफ बनाने जाओगे, मैं एक नंबर के साथ ले लेता हूँ चीज़ों को, जैसे मैं इक्वेशन ले लेता हूँ 2x plus 0y plus 5 equal to 0, सही है। अब आप देखो ध्यान से, इक्वेशन आपकी ऐसी है, तो अगर ध्यान दें तो 0y होने का मतलब यही था कि नहीं है, ये y का कोफिशिएंट नहीं है, मतलब y का टर्म ही गायब हो जाएगा, है ना, और उस टाइम पर x की वैल्यू कोई कांस्टेंट आ रही होगी, सही है, कोई भी कांस्टेंट आ रही होगी। तो जब हम इसका ग्राफ बनाने चलेंगे तो ध्यान देना, इसका ग्राफ बनाने जब जाएंगे हम तो ऐसा कुछ होगा, ठीक है, ये x axis हो गया, ये y axis हो गया, ठीक है। इसका ग्राफ बनाने के लिए आपको सॉल्यूशन निकालने पड़ेंगे, और सॉल्यूशन आप जब निकालोगे तो ऐसे कुछ निकाल लोगे। चलो ध्यान देना, जब मैं y की वैल्यू 1 डालूंगा तो x कितना आएगा, y 1 डालने से इसको कोई फर्क पड़ेगा? क्योंकि ये तो अभी भी 0 है, ये तो पूरा अभी भी 0 ही रहेगा ना, इस चीज को कभी भी कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं, ये तो 0 ही रहेगा, y को कुछ भी डालो उसको, है ना, वो 0 ही रहेगा। तो x अभी भी कितना आएगा, -5/2, अगर मैं y को माइनस का 1 डालता तो भी ये कितना रहता, -5/2। सही बात नहीं है क्या? ये हमेशा -5/2 ही रहता। अगर आप कोई और सॉल्यूशन भी निकालना चाहते हो तो भी एज सच कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आप y को चलो 5 डाल दो, y को आप 5 डाल के देखो तब भी ये -5/2 ही रहेगा। सही बात नहीं है क्या? क्योंकि ये जीरो ही हो जाएगा अभी भी। ठीक है, अब हम एक काम करते हैं, इन सॉल्यूशंस को प्लॉट करने की कोशिश करते हैं। तो मैं ध्यान देना, x -5/2 इधर कहीं आएगा, -1 -2 -3, -5/2 यानी यहाँ कोई पॉइंट होगा वो, ठीक है, -5/2। अब देखना ध्यान से, y अगर 1 लिया तो पॉइंट आपको यहाँ मिलेगा, y अगर -1 लिया तो वो पॉइंट आपको यहाँ मिलेगा, y अगर 5 लिया मैंने तो वो पॉइंट आपको यहाँ कहीं मिलेगा। जब हम इनको ज्वाइन करेंगे, तो ऐसा कुछ दिखेगा ये, सही है क्या? तब ये ऐसा कुछ दिखेगा। क्या यही इसका ग्राफ नहीं बन गया? इस इक्वेशन का ग्राफ ये बन गया क्या? तो हम यहां से देखें तो क्या ये ग्राफ किसका ग्राफ है? ये देखा जाए तो 2x plus 0y है ना, प्लस 5 इक्वल टू 0 का है ये ग्राफ। बेसिकली ये ग्राफ इसका तो है, लेकिन अब नोटिस करने वाली बातें ये हैं कि ये ग्राफ है ना, नोटिस करने वाली बातें क्या है कि ये ग्राफ जो है ये ग्राफ जो है ये y axis के पैरेलल बनेगा, है ना। कब कब ये बातें आपको ध्यान रखनी है, जब भी कभी y का कोफिशिएंट 0 होगा, है ना, तो when coefficient of y is 0 then the graph will be parallel to, किसके पैरेलल बन गया? Y axis के ही, है ना। अगर y का कोफिशिएंट 0 है तो ग्राफ y के पैरेलल ही बन जाएगा, है ना, सही है।
क्लियर है, ये बात हम समझ गए। और दूसरी बात, इस ग्राफ ने y axis को कब इंटरसेक्ट किया है, कब काटा है, y axis को इसने कब काटा है, इसने y axis को इसी पॉइंट पे काटा है, x जिसके इक्वल आया था, सही है। तो हम इसको ये भी ध्यान रखेंगे, it intersects at x equal to a, और a वही कांस्टेंट है जो यहाँ पर आया है, समझ गए। ये a ध्यान रखेंगे, इस कांस्टेंट का नाम ही मैं a दे रहा हूँ, मतलब जब आप इसको सॉल्व करते हो तो x की वैल्यू जो आती है इसका नाम a रख दो, तो उसी पे ये इंटरसेक्ट करेगा, सही है। आपको बनाने की जरूरत नहीं है, आप इतनी चीजें सिर्फ इस बात को देखकर बता सकते हो, समझ गए क्या। सिमिलरली हम सेकंड केस जब लेंगे, तो पहला केस था है ना, जब हम सेकंड केस लेंगे तो सेकंड केस में क्या होता है, सेकंड केस में वो बोल रहा है कि चलो एक काम करते हैं, इस बार x का कोफिशिएंट जीरो कर देते हैं, y का कोफिशिएंट जीरो नहीं करते हैं, ठीक है। तो चलो एक बार इसको भी समझते हैं, ठीक है, कि वही अपने पास ax plus by plus c equal to 0 है, जहां पर a b c real number है, लेकिन अब a 0 है लेकिन b 0 नहीं है, ठीक है, मतलब x का कोफिशिएंट 0 है, तो क्या होगा, ठीक है। तो वही सेम बात अगर हम समझें तो ये ऐसा कुछ दिख जाएगा, 0x plus by plus c equal to 0, तो ये तो हटा दो, by plus c equal to 0, तो y will be minus c by b। तो क्या फिर से y कोई कांस्टेंट आ गया, कह सकते हैं ऐसा, y कोई कांस्टेंट आ गया, हाँ या ना। तो y अगर एक कांस्टेंट आया है और जब इसका ग्राफ बनाने जाएंगे, है ना, तो मैं इसको हम फटाफट से समझ लेते हैं। देखो कोई भी इक्वेशन लोगे आप तो ये ऐसा कुछ दिखेगा, 0x plus 5y minus 7 equal to 0। तो अगर आप ध्यान दो तो इसमें x की वैल्यू कोई भी डालो, y को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना, क्योंकि ये तो जीरो ही रहेगा, ये वाली बात मैंने समझी। तो y की वैल्यू हमेशा 7/5 ही आएगी, चाहे x को आप कितना भी चेंज करो, सही बात है क्या, x को चाहे आप कितना भी चेंज करो। तो यानी इसका ग्राफ मैं ऐसे बना सकता हूँ, सही है, इसका ग्राफ मैं ऐसे बना सकता हूँ सीधा सीधा कि ये x axis हो गया, ठीक है, और ये y axis हो गया, तो एक काम करते हैं हम लोग, क्या कर सकते हैं इसके अंदर, x की वैल्यू को कितना भी चेंज करो, तो x की वैल्यू चेंज किधर होती है, या तो राइट में या लेफ्ट में, और y की वैल्यू हमेशा कितनी रहने वाली है, 7/5, ठीक है। 7/5 is like कितना हो गया, 14/10 यानी 1.4, तो यहाँ कहीं आएगा, मान लेते हैं। Y को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप x को चाहे यहाँ ले जाओ, y इतना ही आएगा हर बार, है ना। X को चाहे यहाँ ले जाओ, y इतना ही आएगा, सही बात है क्या? तो जब मैं इसका ग्राफ बनाने जाऊंगा तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा कुछ बनेगा, हाँ है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसका ग्राफ ऐसा कुछ बन जाएगा। और आपने नोटिस किया हो तो ये ग्राफ कैसा बन गया, एक्स एक्सिस के पैरेलल बन गया क्या? तो अब ये बात भी हमें नोट करनी है। और इसने आपने अगर ध्यान दिया हो तो ये वाला पॉइंट क्या था, ये वाला पॉइंट होगा x 0 y 7/5, ठीक है। तो इसमें नोट करने वाली बात क्या है वो समझते हैं। नोट करने वाली बात ये है कि ग्राफ जो है जब भी आपका x का कोफिशिएंट 0 होगा या x का टर्म मिसिंग हो, है ना, when coefficient of x is 0 then the graph will be, graph कैसा होना चाहिए, graph will be parallel to x axis, है ना। अगर x का कोफिशिएंट 0 है तो ग्राफ x axis के ही पैरेलल बन जाएगा, सही है। और दूसरी बात, ये उसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा जो इस y की वैल्यू आएगी, है ना। अगर आप इससे y की वैल्यू निकालो तो 7/5 एक कांस्टेंट ही आ रहा है, है ना। तो ये बात भी हम ध्यान रखेंगे। And it will intersect at y equal to a, है ना, y equal to a, a मतलब वही कांस्टेंट यहाँ जो आएगा। समझ गए, क्लियर है बात, समझ में आ गई होगी बात, ठीक है। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट है उसको भी एक बार देख लेते हैं, है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ये तो हो गया, नहीं नहीं यही वाला नेक्स्ट पॉइंट है। इस वाले पॉइंट में क्या कह रहा है कि a 0 नहीं हो, b 0 भी नहीं हो, लेकिन इस बार c 0 हो तो क्या होगा, ठीक है। तो वो समझ लेते हैं।
ठीक है, तो वही कह रहा है कि अगर आपका ax plus by plus c equal to 0 है, जहां पर a b c real numbers हैं, लेकिन इस बार a 0 नहीं होना चाहिए, b भी 0 नहीं होना चाहिए, इस बार c को 0 कर देते हैं तो क्या होगा, तो समझना ध्यान से। तो आपकी इक्वेशन कुछ ऐसी दिखेगी, ax plus by plus 0 equal to 0, या कह लो ax plus by equal to 0, हाँ है ना, सही है क्या, ax plus by equal to 0 हो जाएगा। तो यहाँ से अगर मैं इनको सॉल्व करूँ तो दो तरीकों से कर सकता हूँ, या तो x को सेपरेट करूँ, है ना, या y को सेपरेट करने की कोशिश करूँ। तो यहाँ से x की वैल्यू माइनस by ay आ सकती थी, और यहाँ से y की value minus a y b x आ सकती थी, है ना। तो ये तो कोई कांस्टेंट ही है ना, तो कुछ भी ले लो, x equal to आप ny ले लो, और यहाँ से y equal to आप mx ले लो, आपने देखा भी होगा, ये सुना भी होगा, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं, ध्यान से समझना। कोई भी इक्वेशन आप लोगे, फॉर एग्जाम्पल मैंने लेट से ले लिया 2x plus 5y equal to 0, तो जब मैं इनके सॉल्यूशन निकालूंगा, है ना, जब मैं इनका सॉल्यूशन निकालूंगा तो आप समझना, मैंने 5y को उधर भेज दिया तो x आ गया -5/2y। तो जब मैं y को 0 पुट करूंगा, y को 0 पुट करूंगा तो क्या आएगा, तो यहाँ पर चाहे कोई भी कांस्टेंट हो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो 0 से मल्टीप्लाई होकर x की वैल्यू भी 0 ही देगा। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर कांस्टेंट पार्ट नहीं है किसी इक्वेशन में तो 0, 0 उसका सॉल्यूशन होगा हर बार। आप देख लो यहाँ पर चाहे तो 0 0 डालो, x और y की जगह सेटिस्फाई करेगा ना, बिल्कुल करेगा, है ना, तो इसका सॉल्यूशन होगा। और 0 0 पॉइंट कौन सा होता है, ओरिजिन होता है क्या, 0 0 कौन सा पॉइंट होता है, ओरिजिन। तो ये अगर मैं, है ना, ये अगर मैं x axis और y axis ले लूं तो जो ग्राफ है, जैसे अगर मैं इसका ग्राफ बनाना चाहता हूं तो ये कैसा बनेगा, आप समझना ध्यान से। ये तो आ गया एक सॉल्यूशन, और अगला सॉल्यूशन अगर मैं निकालने की कोशिश करूं तो ध्यान देना, अगर मैं y को 1 रखूंगा तो x कितना आएगा, -5/2, x कितना आएगा -5/2, और ग्राफ बना लेता हूं मैं, ठीक है। एक तो पॉइंट ये रहा 0 0, और एक y1 -5/2, यानी इधर कहीं, ठीक है। तो इस तरीके से ये ग्राफ बन जाएगा इसका, सही है क्या।
इस तरीके से इसका ग्राफ बन जाएगा। क्लियर है क्या? तो आपने इसमें मेन नोटिस करने वाली बात ये थी कि 0 0 हमेशा सॉल्यूशन रहेगा और ग्राफ जो है कहाँ से पास करेगा, ओरिजिन से पास करेगा। कब? जब किसी linear equation in two variable का कांस्टेंट टर्म 0 होगा। ठीक है, तो ये बात भी हम नोट में लिख लेते हैं। ठीक है, कि when constant term is 0, जब कांस्टेंट टर्म 0 होगा तो हम क्या कह सकते हैं कि कांस्टेंट टर्म 0 होगा तो हम ये कह सकते हैं कि सबसे पहली बात कि graph will pass through origin, पहली बात। ठीक है, दूसरी बात हम क्या कह सकते हैं, ओरिजिन से पास करने का मतलब ऐसा कह सकते हैं क्या कि 0, 0 हमेशा उसका सॉल्यूशन होगा, is always a solution. सही है क्या? तो ये दो बातें हम यहाँ से नोटिस कर सकते हैं। तो ये कुछ चीजें थी जो linear equation in one variable two variable के बारे में हमने सीखी कि सॉल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं और उसका ग्राफ कैसे बना सकते हैं। I hope ये सभी चीजें आपको समझ आई होंगी। That's all for the day, thank you.